इस जमान में जब भी हम जॉब करते हैं या दो पढ़ाई करते हैं या दो गर पे बैठते हैं तो एक डिवाइस की हमेशा से ज़रूर रहती है वह है कम्प्यूटर तो जब भी उसको हम खरीदने निकलते हैं तो आपके हमारे पास तीन ओप्शन से अवेलिबल हो जाते हैं लैप्टॉप डेश्टॉप और इसी में से सवाल खाड़ा हो जाते हैं आखिरकार में कौन सा लो इस पूरे वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा के आपको कौन चीजी से की लैप्टॉप में क्या डिफरेंश है डेश्टॉप लोगों दूश्मी क्या इफरेंश है और आल-इन-वन में क्या डिफरेंश है तो इस वीपोल सायनिटोग इंस कॉम्प्यूटर कॉम्प्यूटर हम काफे सारों से यूज कर रहे हैं या हो पढ़ाई के मिल जाता है उसमें क्या होता है पूरे ठास्क करते हैं और क्या है उसका हम आपको पता ही है अभी हम आते हैं ऑल-in-one तो यह और आने के बाद हमारे ओफिस में जिसके आपको पाफिसर जगत की बचात होई हमारे घर पे आप आसाने से लागे किदर भी रखके आप आसाने से उच को यूज कर सकते हैं तो All-in-one में बिसिकली क्या है हमको तीन चीजे मिल जाती है कीबाड माउस और एक मॉनिटर हाँ इसके अदर केबिलेट नहीं मिलता क्यूंकि केबिलेट की जो भी चीजे होती है और सब चीजे लग जाती है आपके मॉनिटर के अंदर तो आप जो भी काम डेस्टॉप में कर रहे थे और सभी काम आप All-in-one में आप कर सकते हो आसानी से All-in-one में हमको एक और भी चीज मिल जाती है जैसी कि है उसके अंदर इंबिल्ड हमको स्पीकर मिल जाता है जो कि डेस्टॉप के अंदर हमको नहीं मिलता अलग से हमको लगाना रहता है इसी तर हम अगर लैप इसके अंदर हमको पांच चीजे मिल जाती है स्पीकर कैबिनेट मोनिटर कीबॉर्ड और माउस काफे सालों पहले हमारा जो भी जरूरी इंफरमेशन होती थी जैसे की काम की या दो घर की हम एक बुक के अंदर उसकी पूरी इंफरमेशन लिखके उसके हम बैग में कहनी करत कर दी तो लेकिन अभी जमाना हो जोगा अप्ग्रेड हम देधी है प्रेजेंटेशन ऑफिस के आधेकाम करते हैं घर पे आधेकाम जांके वापिस करते हैं तो इसी के लिए हमको ज़रूरी थी अ कंप्यूटर की अब पॉल इनवन यह कॉंपूटर यह डेस्टॉप कॉंपूटर तो हम लेकिश आ नहीं सकते हैं तो इसी के लिए डिजाइन किया गया था लैक्टॉप लैक्टॉप विजिकली एक पॉर्टेपल डिवाइस है जो कि एक कॉंपूटर की जगा ले लेता है यह आपके बैक के एंदर आसनी से आ सकता है और आपको इसको उसको करना हो तो काफी बीयुश कर सकते हो यह बनास क्या है इसके यह अशा भी बैटरी के उपर काम करता है अब हम जानेंगे डेस्टॉप, आलिन वर्ड और लैप्तॉप इन तिनों के माइनस और प्लस पॉइंट, जब भी आप कंप्यूटर लेने तो यह सब minus और plus point आपको ध्यान रखना है वो ध्यान रखोगे तो आप पसंद करपाऊगे मेरे को तीनों में से कौन सी चीज लानी है अब सबसे पहरे हम जाने के desktop के कुछ plus point के बारे में अभी desktop में हमारे पास जो cabinet रहता है उसी के अंदर सब parts लगे रहता है अभी इसमें से आपको आपकी performance के एसाब से आपको जो चीज अपग्रेड करने आप कर सकते हो जैसे कि आपको storage जाता चाहिए तो आप hardware बदल सकते हो आपको processing जाता चाहिए आप processor बदल सकते हो games के लिए और higher खेलनी है तो आप graphical को upgrade कर सकते हो इसी तरह cabinet के अंदर की जो भी components है उस सबी components को आप आसानी से upgrade कर सकते हो और desktop computer का सबसे बढ़िया point यही है कि आप हर एक चीज बदल सकते हो इसके लिए आपको पुरा को पुरा device बदलने की जरूत नहीं है desktop computer का दूसरा plus point यह है आप इसके अंदर जो भी components होते हैं उसको आप multiple use कर सकते हो जैसे कि समझो आपको gaming के लिए आपका जो graphic card है आपको कम बढ़ रहा है तो आपको दूसरा लगाना है तो वह भी आप इसके साथ लगा सकते हो मतलब दो graphic card एक साथ चला सकते हो आपका storage आपको कम बढ़ रहा है लेकिन आपके old hard drive में देटा पढ़ा रहेगा तो आप साथ में नया वाला hard drive हो इसके साथ install कर सकते हो आपको दोनों hard drive साथ में चला सकते हो ऐसे काफिसे components आप desktop computer में multiple use कर सकते हो तो कि यह काफि अच्छी बात अप desktop computer के दिस तरह plus point है वह है monitor keyboard mouse इसका मतलब यह है जैसे कि मैंने आपको बताए चारों चीज़े अलग आती है तो आपको इंग future जब भी आपको keyboard बदलना हो mouse बदलना हो या monitor बदलना हो आप आसाने से बदल सकते हो आपको जो cabinet मैं उसको सेम रखके आपके बाकी को चीज़े हो आप आसने से बदल सकते हो अब मैं desktop computer के अगल अगर इसको यूज़ करूँगा मैं तो उसको काफी अच्छी देसे वह cool करेगा और cool करेगा तो आपके जो components है ठंडे रहेंगे और ठंडे रहेंगे तो आपको performance भी काफी अच्छी रहेंगी इसी तरह desktop computer में water cooling का भी यूज़ कर सकते हैं तक कि वह water control system को काफी अच्छी द अलग अलग पार्स और कैसे अलग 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 चीजे हम motherboard में लगा सकते हैं पर, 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 motherboard की भी कुछ limitations होती है मतलब कुछ minus points होते हैं आप कोई भी बहुत महंगा graphics card या फिर कोई भी बहुत महंगा RAM या फिर कोई बहुत ही high end चीजे आप ऐसे ही नहीं लगा सकते हैं आपको देखना पड़ेगा कि आपका motherboard क्या-क्या चीजे capable है और क्या-क्या चीजे support का सकता है उसी की हिसाब से ही आप चीजे लगा सकते हो तो हमने इतने सारे components लगा दिया हम दर motherboard लगा दिया गफिस कार्ड लगा दिया water cooling system लगा दिया तो इससे होगा क्या आपका जो cabinet रहेगा वो हो जाएगा heavy तो heavy की वज़ए से आप इससे यहां वहां move नहीं कर सकते हैं आपको का speaker use करना हो तो आपको externally speaker को purchase करना रहेगा उसे use करना रहेगा ऐसी camera में भी ऐसा है कि अगर आपको camera use करना हो आपके desktop में तो भी आपको अलग से खरीदना पड़ेगा monitor के उपर उसको लगा के उसे use करना रहेगा अब यहां बात करूंगा all-in-one PC की बारे में all-in-one PC की खासिय है जो desktop PC के अंदर जो cabinet आता है उसके सारे के सारे components गुष जाता है monitor के अंदर तो इसके आप देख सकते हैं उसका plus point क्या है कि यह जगा कम रोखेगा मतला आपके desk के ऊपर सिर्फ एक monitor के size का पूरा पड़ा रहेगा और उसरी keyboard और mouse बस इतनी जगा पर यह पूरा काम करता है दुसरी मैं plus point की बात करूँ तो हमारे desktop PC में हमको पिछे से काफी सरे wires लगाने देती है लेकिन अगर all-in-one PC की बात करूँ तो इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ हमको एक power supply लगाना रहता है उससे बुरा काम होता है तिसरी में इसकी बात करूँ तो monitor के size होती है वो हमको बड laptop लेने जाएंके तो उसके में हम छोटी सी screen हमको मिलती है उसके मोकामले इसके अंदर बड़ी screen का हम यूज कर सकते हैं तो इसकी बात मैं बताओं तो इसके अंदर हमको built-in camera मिल जाता है ताकि हमको built-in camera लगाने की जरूत नहीं रहती और plus में 5 में बताओं तो इसके अंदर आप desktop में parts को upgrade कर सकते हो और जितना चाहिए उतना लगा सकते हो पर आगर आप all-in-one खरीदने के बारे में सोच रहे हो तो उसमें ऐसा नहीं होता आप उसमें कुछ limited parts और कुछ limited चीज़े ही डाल सकते हो upgrade कर सकते हो the parts डालने के लिए आपको उसे खोलना रहेगा तो उसको all-in-one को खोलना भी एक खुद में ही एक मुश्किल टास्क है तो उसको खोलना और parts को लगाना उसमें आपको थोड़ी expertise होनी चाहिए तब ही आप कर पाहोगे यह तो आपको मुश्किल पढ़ेगा यह desktop जितना easy नही सकते हो all-in-one में ऐसा नहीं होता इसमें कुछ limited चीज़े ही आप लगा सकते हो दो रम आप लगा सकते हो पर ज्यादा multiple parts को एड नहीं कर सकते है इसलिए तो जैसे कि मैंने बोला कि आप multiple parts को एड नहीं कर सकते इसी वज़ए से यह ना laptop इतना slow है और नहीं desktop इतना fast है यह दो उनों की 20 का performance आपको देगा तो अभी मैं performance wise price range की बात करूँ तो आपको यह desktop से थोड़े महंगे मिलेंगे क्यों मैं आपको बताता हूं अगर आपको for example एक टास्क है जैसे को GTA 5 खेलना हो तो आपको GTA 5 को requirement के हिसाब से आप एक desktop बना रहे हो और प्लस एक all-in-one खरीद रहे ह desktop आपको all around 50,000 में complete मिल जाएगा एक GTA 5 खेलने के लिए उसी जगा पे अगर आप all-in-one खरीदने वाले हो तो आपको उसमें 70-80,000 खर्च करने रहेंगे एक GTA 5 खेलने के लिए तो आप समझ सकते हो आपको इसमें क्या दुकसान है इसमें 50,000 उसमें 70-80,000 आपको खर्च करना रहेंगा और एक बात यह भी रहती है कि अगर आपको इससे कहीं से लेके जाना हो कहीं उसरी जगा तो भी यह ऐसे laptop इतना compatible नहीं है आप इसे कहीं और लेके जाना चाहते हो तो यह तो अगर मैं all-in-one की next minus point के बात करूँ तो इसमें आप limited ports ही लगा सकते हो ports in the sense कि आप USB ल लगा रहे हो audio jack लगा रहे हो ऐसी जो ports है उसमें single ही रहते है और आप multiple नहीं लगा सकते desktop में ऐसा नहीं होता desktop में काफी सारे अलग-अलग ports होते हैं अगर आप USB की बात करें तो desktop में on approach कम से कम 5 आपको USB port मिलेंगे उसमें लगाने के लिए पर all-in-one में वो 2 या 3 ही होंगे जाला नहीं होंगे तो आप external devices बहुत कम लगा पाएंगे all-in-one में अब यहां बार करूंगे laptop के कुछ plus point के बार में laptop को सबसे अच्छी बात यह है यह business के लिए जिसे design किया गया था तो portable device है यह portable की वज़े से हम पुरी दुनिया के किसी भी कौने में किसी भी जगा पे आसानी से carry करके लिके जा सकते हैं दूसरी इसकी बात power supply यह DC पे काम कर करता है यह battery पे काम करता है इसकी वरे से अगर आपको इसी जगा पे हो जहां पर electricity अवेलिबन ही है तो अपना काम continue कर सकते हो आपको कोई वेचे में रुकावाट नहीं आएगी अब मैं दिसरे इसके plus point के बात करूँ तो इसके अंतर हमको touch screen भी available हो जाते हैं साफ में paint भी आती है तो इसके लिए आप काफी सरी जैसे के animation या drawing करना paint करना ऐसी काफी सरी सी चीज है अब आसानी से उसको touch screen पे use कर सकते हो 34 की plus point है इसके अंतर हमको camera और speaker inbuilt मिलता है तो अगर आपको छोटी मड़ी requirement है तो आपको external चीजे लगाने की जरूत नहीं है पांचवे इसके plus point के बात करूँ इसके अंतर आपको mouse pen मिलता है वो touch mouse pen मिलता है इसके काम करना काफी बहतर हो जाता है laptop के दुसरी सबसे अच्छी बात यह है यह market में convertible भी available है मतलब पुरे का पुरे laptop पा 360 convert कर सकते हो मतलब इसका flip परने का यह का फायदा यह है इसे आप directly as a tablet पी use कर सकते हो जो कि educational purpose में हमको काफी help करता है तो अब आता है laptop के कुछ minus points पे तो यह same as all-in-one की तरह ही है इसमें भी आप limited post लगा सकते हो इसका मतलब आप limited USB limited audio jack वो लगा सकते हो प्लस अगर आपको parts upgrade करने हो तो वो भी limited है अगर आपको upgrade करने हो तो आपको 2 graphics card भी 2 hard drive नहीं लगा सकते हैं अगर आपको उसको लगाना भी हो उससे खोलने के लिए आपको कफी मुश्किल्या आ सकती है खोलना उतना आसान नहीं है तो आप बात करता है laptop के कुछ अगले minus points के बादे में तो जैसे कि जो desktop और all-in-one है वो AC powers पे काम करते हैं इसका मतलब उनको alternative color में रिखता है और जो laptop से वो AC पे नहीं वो DC पे काम करते हैं अब बैटरी पे काम करने का नुकसान क्या है कि वो बैटरी से low performance ले सकते हैं और low performance ले सकते हैं तो इसी वज़े से अगर आप compare करने जाओ according to desktop और all-in-one तो आपको laptop में DC की वज़े से performance कम मिलेगी तो अब आता है laptop के last minus point में तो इसमें मैं आपको बात करूंगा performance wise price की तो इसमें क्या है कि जैसे कि अगर मैं compare करू एक desktop एक all-in-one और एक laptop की for example मैं एक task को ले लेता हूं जैसे कि GTA 5 game तो उसको मुझे run करना है smoothly run करना है एकदम अच्छे से तो उसकी लिए मुझे एक desktop पे 50,000 रूपीज एप्रॉक्स खर्च करना रहेगा ठीक है अगर मैं बात करूंग इसमें all-in-one की तो उसमें मुझे on-air approach 70,000 रूपीज खर्च करना रहेगा और इसी पे laptop पे मुझे on-air approach 80,000 रूपीज खर्च करना रहेगा आगर मुझे GTA 5 smoothly खेलना है तो तो इसी सी यह आप सोच सकते हो कि आपको किस में जाना है तो हमने desktop all-in-one और laptop इसी सभी के plus point और minus point आपको समझा दिया है इन्ही सभी बातों सब समझ सकते हो कि आपको कौन सा डिवाइस और कौन सा product आपको purchase करना चाहिए चोड़ा समय आपको इन्ही सभी चीजों से आप plus minus करके देख सकते हो इन तीनों में से आपको कौन सी चीज लेंगे चाहिए तो I hope मैंना आपको चले से सब समझा दिया है So this is Whipple signing off its computer आपके लिए बैटर बैटर है तो अब आता है laptop के कुछ अगले minus points के बारे में तो All In One specially designed किया था space को मताने की लिए बदाने की की Space को क्या हाँ